मंत्र ही माता है। ऋषय मंत्र द्रष्टार साधु संत ऋषि मुनि अपना अंतस्करण में मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार से मंत्र को देखते हैं। मतृ गुप्त भाषण धातु से टन प्रत्यय होने से मंत्र होता है और वही मंत्र का छंद, ऋषि और देवता तीन हृदय। आसन मंत्रस्य मेरुपृष्ठ ऋषि सुतली छंद कूर्मो देवता। मेरुपृष्ठ ऋषि सुतली छंद कूर्म देवता। ऋषि, छंद और देवता। ऋषि जो रिसर्च करने वाला, अंतस्करण में रिसर्च करने वाला, भौतिक रिसर्च करने वाला वैज्ञानिक साइंटिस्ट है। ज्ञान से विज्ञान होता है और अज्ञान के सचेतनता के लिए ज्ञान है और ज्ञान जब पूरी हो जाते हैं, इसका सचेतनता ही अज्ञान है। अज्ञान का मतलब यह है, ज्ञात शास्त्र मन एक अलक्षण जुतम संतिष्ठते मुखपत। हर कोई प्रकार शास्त्र को जान कर, जानबूझ कर भी मौन रहते हैं, कुछ कहते नहीं। The silence is beginning of wisdom. नीरव रहना ज्ञान का विकास होता है, नीरव से ज्ञान का उन्नति होता है। तो मंत्र हर कोई प्रकार मंत्र है, और मंत्र कहाँ से मिलता है? गुरु से, उत्तम गुरु। मंत्र माता, माता निर्माता भवती, माँ तैयारी करने वाले है, वाली है। तो माँ को त्याग दिया रघुनाथ जी के लिए भरत महाराज, माँ को ज्ञान दिया महामुनि भगवान ज्ञानावतार कपिलाचार्य, कपिल, कपिलाचार्य देव जी। और माँ पुत्र को बोले, हे बेटा, धर्म का जय, धर्म अक्षर है, पुण्य अक्षर है और धर्म का जय हो। गांधारी दुर्योधन को। माँ बोले, नमामि त्वं विष्णुरध्यात्म दीपम, हे अध्यात्म दीप भगवान, अहं त्वां नमामि माता देवकी।
माँ उखल में बांधे कन्हैया लाला को। ये सब रसिक जन और भावुक जन के लिए है। मंत्र तो माता है, मंत्र जाप करना। मंत्र जाप मम दृढ़ दृढ़ विश्वासा, पंचम भजन सो वेद प्रकाश। वेद में पांचवा भजन है मंत्र जाप मम दृढ़ विश्वासा। जाप तीन प्रकार है, ऊंची आवाज से, कम आवाज से और धीरे धीरे होठ दांत जीवा कुछ नहीं लगे। जीवग्र भाग बर राम मंत्रम। स्लो आवाज से नासाग्र को दृष्टि देकर पद्मासन में स्थिर आसन सुख में बैठकर जाप करना, जीवा दंत ओष्ठ पाट कुछ नहीं लगे, वह अजपा जप है। हाँ भाई,
ହ୍ୟାଲୋ
हाँ आनलू ना,
ଉଡ଼େ
मोठे मोठे अच्छे। पंचम भजन सो वेद प्रकाशा। ये मंत्र, मंत्र का जो कांड है, उपासना का कांड है, ज्ञान का कांड है और भक्ति का कांड है और कर्म का कांड है। वेद विस्तार तीन कांडे, त्रिवेद, त्रिवेद से त्रिवेदी ब्राह्मण बनते हैं ना। तीनों वेद का अभ्यास, ऋग, यजु और साम। एक वेद, वेद ही एक था एक लाख श्लोक में। बाद में अथर्व वेद भी बाहर निकला, चार उपवेद भी, आयुर्वेद, धनुर्वेद, स्थापत्य वेद, हम्म, और ज्योतिर्वेद, ये उपवेद है। तो वेद से जो मंत्र, ये कोई लिखित पुस्तक नहीं है, बाद में लिखा हुआ, संकलन हुआ। जैसे भागवत, व्यास जी ने कृष्ण भगवान के चरण कमल में अखंड समाधि करके भागवत का रचना की, संकलन किया।
ये जुग जुग कल्प कल्पांत का सनातन है भागवत। भागवत से बढ़कर जब भी कोई ग्रथित ग्रंथ समझ ले तो भागवत से बढ़कर कोई ग्रंथ अभी तक सारे जग में पैदा नहीं हुआ। भागवत, भगवत का सेवा ही भागवत है। भागवत कोई ग्रंथ थोड़ी है और छोटी मोटी बात नहीं है भागवत के बारे में जानने के लिए, मानने के लिए। भगवत को जानो, पहचानो और मानो, मानो और पहचानो। भगवत का कर्म करो तत्धर्मम हरितोषणम। जहाँ भगवान तुष्ट होता है, तृप्त होता है, ऐसे कर्म करो। प्रभु जिस काम में गुस्सा होते हैं, प्रभु जिस काम में रिश्ते नहीं, वही काम ना करो। विवेकानुमोदित काम करो। यह है मंत्र का सार भाव। मंत्र में इंद्रियां स्थिर रहते, मन चंचल नहीं होते, ज्ञान का प्रतिष्ठा होते। और मंत्र आता है और तैयारी करते हैं। मंत्र कहाँ मिलेगा? गुरु से। गुरु तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदीक्षन्ति ते ज्ञानः ज्ञानिनः तत्पदर्शिनः। ज्ञानी तत्पदर्शी सच्चे शिष्य को मंत्र देते हैं। शिष्य का भी योग्यता होना चाहिए। और गुरु भी सांसारिक, व्यवहारिक, सामाजिक क्षेत्र का गुरु और आध्यात्मिक क्षेत्र का गुरु और निषिद्ध गुरु। गुरु आठ प्रकार है। वाचक, वेधक, बोधक, तात्विक, सूचक, निषिद्ध, ब्रह्मदर्शी और केवल वेदक। ये आठों प्रकार गुरु से कैसे गुरु करना चाहिए? दीक्षा गुरु, शिक्षा गुरु, आस गुरु, पास गुरु, परसा गुरु, माता गुरु, पिता गुरु, ऐसे भी आठ प्रकार गुरु है। जिससे कुछ हमको मिलता है शिक्षा, वही गुरु है। जो हमको कुछ शिक्षा देते वही गुरु है। लेकिन ऐसे गुरु करना तत्पदर्शी गुरु, जिस गुरु हमको ज्ञान देकर मुक्ति कामी बना देते हैं, ऐसा ही गुरु करना चाहिए। अब आ जाओ भाई प्रभु के मार्ग में, गुरु के शरण में आओ। गुरु बिना भव नदी तरे नरे कोई, जो बिरंचि शंकर सम होही। वही गुरु पीता है पालन करने वाला, तारण करने वाला और भक्ति का रस में डुबा देने वाला। और वही गुरु मारण करने वाला जिस जिसका मंत्र मारक है, क्योंकि मंत्र में छंद है ना। अनुष्टुप, त्रिष्टुप, गायत्री, बृहति आदि जो सात छंद है, ये स्रगधारा, बसंत तिलक, कनक मंजरी, और ये जो कोई प्रकार छंद है, शार्दुल विक्रीडित सिंहावलोकन को लेकर हर कोई प्रकार छंद है। ये छंद का बंध में ह्रस्व दीर्घ लघु प्लुत गुरु नासिक अनुनासिक वर्ण का उच्चारण होना चाहिए। अक्षर स्पष्ट होना चाहिए। वेद में झ नहीं है और न्य नहीं है, दो अक्षर का व्यवहार नहीं है, झ और न्य। फिर भी मंत्र बना। ये दोनों अक्षर <clears throat> पौराणिक व्यवहार में आ जाता है। ल और ळ, ब ब ब और वा, ज ज, य, स सा सा, तीनों स, इसका उच्चारण तो जानना चाहिए ना। आ आ, ई ई, ए, आय बा ऐ, ओ, औ, रु रू, लु, ए, ऐ, ओ, औ, आंग, आ, अह, फिर अन, हाफ अक्षर। जैसे व्यवहार में अशुद्ध हो जाता है। अशोक का ये पूर्ण अक्षर है, इसको हम कहते हैं अशोक। हलंत का व्यवहार है भाई, भगवान भन, भगवान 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 बान, बान शब्द। मातृन पितृन, इसको मातृन पितृन बोलने से गलत हो जाता है। मातृन पितृन, भगवान भवान, इसको भवान बोलने से गलत होगा ना। लेकिन अशोक पवन, ये क्या बात है? सब में हलांत लगाना। अशोक पवन जगन्नाथ जगन्नाथ, वाणी शुद्ध करो। और मंत्र में वाणी अशुद्ध हो जाने से प्रभु का पास या देवताओं के पास मंत्र नहीं पहुंचते। दैवाधीनम वेत जगत मंत्राधीनम ते देवता तन मंत्रम ब्राह्मणाधीनम ततः ब्राह्मणम पूज्यते। जो ब्राह्मण मंत्रम जंत्रम न जानाति सः कथम पूज्यते। दैवाधीनम एतत् जगत, ये परिवर्तनशील दुनिया मंत्र का अधीन है। दैवाधीनम एतत् जगत देवताओं का अधीन है। नाक में अश्विनी कुमार, जीवा में वरुण, रसा में वरुण, जीवा में अग्नि देवता, कान में वायु देवता, आंख में सूरज देवता, मन में चंद्र देवता, दिमाग में ब्रह्म रहते हैं, प्रजापति रहते हैं, लिंग में गुह्य मेढ्र में रहते हैं यम देवता, त्वचा में वरुण देवता, नासा में अश्वनी कुमार, हाथ में भगवान इंद्र, रूपेंद्र वामन भगवान रहते पैर में, हर देवता हमारे शरीर में रहते हैं। और मंत्र का अधीन है ये देवता। तो मंत्र में ऋषि, छंद और देवता तीन को जानना पड़ेगा। आध्यात्मिक, आधिभौतिक, आधिदैविक। ये आज केवल मंत्र के बारे में है। तो आध्यात्मिक मन वाणी अंतरेंद्रियों का भीतर जो चिंतन मनन है आध्यात्मिक है। आधिभौतिक जो भूतों से, पंचभौतिक शरीर से जो हवा, जल, आग, पृथ्वी और आसमान, इनसे जो घटता है। आधिदैविक दिव्योत्पात, बारिश हो गया, आंधी आ गया, बाढ़ हो गया, आग लग गया, ये सब। तो भाई अब ये बारे में हमको सोचना चाहिए। ये तीनों दुख त्रिताप बाधा को नष्ट करने के लिए मंत्र में ऋषि, छंद और देवता का आवश्यक है। मंत्र शुद्ध उच्चारण होने से ये अशब्द ब्रह्म को भेद कर कर आत्मा का तथा जगत का कल्याण करते हैं। आत्ममोक्षार्थम जगत हिताय च। मंत्र को जाप करना, मंत्र को पाठ करना, मंत्र को ध्यान करना, मंत्र में हवन करना, ये सब जगत का कल्याणकारी और आत्मा का मोक्ष प्रदानकारी है। मंत्रो माता, मंत्रो माता, ये मंत्र माता है। माता तो बन गया, अब पिता गुरु। गुरु के बारे में फिर कल चर्चा करेंगे। प्रभु सबका मंगल करें। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ।